रिशी कपूर एक ऐसे आक्टर है जो आए दिन अपने बिबाग बियानों की वज़ा से लाइम लाइच में रहते हैं कभी अपने बेटे की फिल्मों को लेकर डारेक्टर्स पर भड़क जाते हैं तो कभी ट्वीटर पर ऐसी ऐसी बाते लिख देते हैं जो लोगों को हजम भी नहीं होती अब भई अगर हम रिशी की बात फिर से कर रहे हैं तो आप समझी गए होंगे कि एक बार फिर्म मिस्टर कपूर ने कुछ ऐसा बोल दिया है जो खड़ी कर सकता है एक बार फिर कॉंट्रोवर्सी जी हां दरसल हाली में रिशी नेकिन जव्यू के दुरान दो बड़े डायरेक्टर्स पर फिर से निशाना सादा है उन्हेंने फ्लॉफ फिल्में बनाने पर अनुराग बासू और अनुराग कर्शब पर जम कर भडास निकाली है आईए दिखाते हैं आपको आखित का रिशी ने क्या कहा अनुराग कर्शब को बॉम्बे वेलवेट बनाने के लिए काफी पैसे मिले लेकिन उन्हें पता ही नहीं है कि उसे खर्च कैसे करना है निर्देशक अनुराग बासू की फिल्म जगा जासू से गटिया फिल्म थी जिसमें कोई कहानी ही नहीं थी मैंने रनवीर से इस बारे में पूछा भी था तो उसने कहा कि पापा उन्होंने मुझे बर्फी जैसी फिल्म भी दी है मैं उन पर सवाल कैसे खड़ा कर सकता हूँ वैसे अब रिशी जी आपने एक बार फिर इन डारेक्टर्स को ताना कस तो दिया लेकिन बार बार एक ही बात को इतना खींचना कहा की समझदारी है वैल अब देखना ये काफे इंटरसिंग होगा कि अनुराद बासू और अनुराद का शब रिशी किस बात पर कैसे रियाक्ट करते हैं आपको हमारी ये स्टोरी कैसे लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं